खूनी बवासिर और बादी बवासिर ऐसे दो बवासिर के प्रकार होते हैं तो उसमें जो खूनी बवासिर है उसमें अंजीर का प्रवग हमने पहले बताया था तो आज बादी बवासिर में बात करते हैं तो जिन लोगों को बादी ववासिर है यानि जिसे खून नहीं आ रहा है लेकिन पेन हो रहा है और डिफिकेशन यानि मोशन में तकलिफ हो रही है तो उनके लिए त्रिफला बहुत ही अच्छा काम करता है तो जिन लोगों को बहुत पेन हो रहा है या फिर पेड़ साफ नहीं हो रहा है उनके लिए रोज रात को 5-7 गान त्रिफला गुर्णबुने पाने के साथ लेने से पेड़ भी साफ होने लगता है और धिरे-धिरे पाइल्स की तकलिफी कम हो जाती है